nagpur से 15 किलोमीटर दूरी पर कलमेश्वर रोड पर चिचोली ग्राम में ऐतिहासिक शांतिवन की निर्मित होने से अब विश्व में चिचोली का नाम विश्व के नक्शे पर आ गया है।
यहाँ पर 6 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के सेक्रेटरी नानक चंद्र रत्तू के हाथों शांतिवन का भूमि पूजन किया गया था। आम्बेडकर के करीबी वामनराव गोडबोले ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के जीवन की करीब 300 से ज्यादा वस्तुओं का म्यूजियम शुरू किया। आज यहाँ की वस्तुएं रासायनिक प्रक्रिया के लिए भेजी गई है। यह स्थल देश के थाईलैंड के रूप में पहचाना जाएगा। जो निर्मित हो रही है वह थाईलैंड की थीम पर हो रही है। लगभग 70% निर्माण हुआ है। गार्डन की निर्मित भी होगी। इसे बनाने के लिए पिछली सरकार ने 40 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया। अब तक 30 करोड़ का निर्माण होने की जानकारी भारतीय बौद्ध परिषद के कोषाध्यक्ष संजय पाटिल ने दी। शांतिवन की देखभाल भारतीय बौद्ध परिषद देख रही है। शांतिवन से सभी समाज को प्रेरणा मिलेगी। यहाँ पर कुल 9 बिल्डिंग थाईलैंड की धरती पर बनाई जा रही है, जिसमें उपसोध गृह, मेडिटेशन हॉल, आनापानसती, विद्यार्थी हॉस्टल गृह, शिक्षक निवास, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर संग्रहालय, धम्म प्रशिक्षण केंद्र, पब्लिक कैपिटल सेंटर व रिसर्च सेंटर की निर्मित की गई है। यहाँ पर देश विदेश के पर्यटक आते हैं। दान में 11 एकड़ खेती चिचोली शांतिवन के लिए गांव की महिला मातोश्री गोपिका बाजीराव ठाकरे ने अपनी खेती शांतिवन के लिए दान दी है। अब यह जगह एक प्रेरणा स्थान बन गई है। यहाँ पर 6 दिसंबर धम्मचक्र परिवर्तन व 14 अप्रैल को भारी मात्रा पर उपासक उपासिका आते हैं। शांतिवन में अपने देश के छात्राओं को जापानी भाषा की भी शिक्षा देने का प्रयोजन हो रहा है। उद्देश्य यह है कि यदि देश के बेरोजगार युवक युवती विदेश में जापान में रोजगार के लिए जाते हैं तो उन्हें भाषा की दिक्कत न हो। यह जानकारी संजय पाटिल ने दी। बची हुई जगह पर खेती करके गृह उद्योग के आधार पर महिलाओं को रोजगार प्राप्त होगा, जिससे चिचोली जैसे आसपास के स्थानीय गांव की महिलाओं को रोजगार प्राप्त होगा। धम्मचक्र परिवर्तन दिवस के अवसर पर दीक्षा भूमि पर देश भर से लाखों श्रद्धालु आते हैं। इस समाज के उद्धार के लिए खर्च किए प्रत्येक क्षण के गवाह के रूप में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर द्वारा उपयोग में लाई गई ऐतिहासिक वस्तुएं चिचोली स्थित वस्तु संग्रहालय शांतिवन में रखी हुई है। इन ऐतिहासिक वस्तुओं से प्रेरणा लेंगे। नए वस्तु संग्रहालय में डॉक्टर आम्बेडकर द्वारा उपयोग में लाए नए कपड़े, जूते, पेन, टाइपराइटर, लाठी, चश्मा, टोपी जैसे अनेक वस्तुओं का जतन कर संग्रहालय में रखी जाएगी। आम्बेडकर जनता के लिए इन वस्तुओं का काफी महत्व है। दीक्षा भूमि पर आने के बाद श्रद्धालु चिचोली के इस संग्रहालय को देखे बिना वापस नहीं जाते हैं। यहाँ पर बन रहे बिल्डिंग के आर्किटेक्ट संदीप कांबले है। निर्माण में फाइबर से बने अलग-अलग पार्ट में बिल्डिंग के नक्शे को लगाया गया है। यहाँ की विशेषता यह है कि जो निर्माण हो रहा है थाईलैंड में जो बुद्धिज्म की बिल्डिंग बनी है वैसे ही बन रहा है। अब चिचोली विश्व के नक्शे पर दिखाई देगा। वाडी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.